Hey everybody, welcome back to genuine airdrops channel. 2023 की पहली वीडियो में दोस्तों आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 2023 के अंदर काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है काफ़ी मोटे मोटे प्रॉफिट होने की, क्योंकि हम लोग पिछले एक साल से पूरे बियर ट्रेंड के अंदर सिर्फ ज्वाइन ही कर रहे हैं। Early project, early early main nets, early test net, ये सब हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं। जैसे कि जेड के सिंक का दोस्तों जो प्रोजेक्ट आ रहा है, ब्लॉकचेन आ रही है, वो हमें तगड़ा प्रॉफिट देने की उम्मीद है, जिसके रिलेटेड हम लोग काफ़ी वीडियोज़ भी यहाँ पर शेयर कर चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सुई का Airdrop की पॉसिबिलिटी है, लेट्स सी क्या क्राइटेरिया निकल कर आता है, वो सब चीज़ें मैटर करती हैं। एंड इसके अलावा लेयर ज़ीरो से रिलेटेड हम लोगों ने यहाँ पर बात करा एंड हमने यहाँ पर बात करा और भी दूसरे लेयर टू प्रोजेक्ट्स जो आ रहे हैं उनके, उनको लेकर के पिछले एक साल के अंदर काफ़ी सारी वीडियोस आपके साथ शेयर करी हैं, टेलीग्राम पर काफ़ी सारी अपडेट शेयर करी हैं। तो 2023 के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है काफ़ी तगड़े Airdrop मिलने की। होपफुली यहाँ पर हम लोगों को अच्छा खासा Airdrop मिलेगा। एंड आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं दो डिफरेंट प्रोजेक्ट शेयर करने जा रहा हूँ दोस्तों, जिनके थ्रेड ऑलरेडी मैं पब्लिश कर चुका हूँ हमारे ट्विटर हैंडल पर। अगर आपने हमें ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है so make sure to follow us on Twitter. And दोनों ही यहाँ पर दोस्तों अमेजिंग प्रोजेक्ट हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग है। एक की तरफ से ऑलमोस्ट नियरली कंफर्मेशन है और दूसरे में हाई प्रोबेबिलिटी है Airdrop मिलने की। Airdrop अगर मिलेगा तो तगड़ा प्रॉफिट भी दोस्तों हंड्रेड परसेंट देगा। एंड जैसा कि हम आप देख रहे हैं यहाँ पर हम लोग बात करेंगे ConsenSys के जेड के ई वी एम लेयर टू के बारे में, जिसका टेस्ट नेट रिसेंटली इनका वेबसाइट यहाँ पर, आ, यहाँ पर इन्होंने रिवील कर दी है। और यहाँ पर टेस्ट नेट के लिए हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए यहाँ पर प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। तो पूरे थ्रेड में आपके साथ मेंशन किया है, इस वीडियो में भी हम लोग बात करेंगे। पूरे वीडियो को आप लोग देखते रहिए, पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। एंड साथ ही साथ में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे प्राइमैक्स एक्सचेंज के बारे में, जो कि एक स्पॉट और मार्जिन एक्सचेंज है, डेक्स बोलेंगे हम, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है। तो इसके बारे में भी यहाँ पर कंफर्म्ड है कि थर्टी परसेंट सप्लाई है अर्ली कम्युनिटी मेंबर्स को देंगे। तो यहाँ पर Airdrop मिलने की या इंसेंटिवाइज रिवॉर्ड मिलने की काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस हो जाते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप सभी से यही कहूँगा कि अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा एंड वीडियो को लाइक जरूर ठोकना दोस्तों, जो कि बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं प्राइम एक्स के बारे में, क्योंकि इसका ईजी है और थ्रेड के अंदर डिटेल से इसके बारे में आपके साथ शेयर किया है। एंड यहाँ पर इनके टोकन मैट्रिक अगर हम देखेंगे तो थर्टी परसेंट ऑफ सप्लाई ये कम्युनिटी को देने वाले हैं, जो कि काफ़ी ह्यूज अमाउंट होता है। इसके अंदर भी दोस्तों पार्ट्स होंगे, क्योंकि ऐसा तो नहीं होता कि सिर्फ थर्टी परसेंट डायरेक्टली कम्युनिटी को दे दी, इसके अंदर भी पार्ट्स में डिवाइड करके कम्युनिटी को देंगे, वेस्टिंग होगी एंड बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो वो पूरी डिटेल्स अभी यहाँ पर नहीं आ, कुछ भी रिवील किया हुआ है। लेकिन यहाँ पर इनका एक अर्ली कम्युनिटी अर्ली मेंबर बनने का यहाँ पर एक फॉर्म है, अर्ली फॉर्म है एक, जिसको आप लोग यहाँ पर आ, ये वाला जो फॉर्म है इसको आप फिल करेंगे तो एक अर्ली मेंबर बन जाएंगे। साथ ही साथ में इनकी वेबसाइट पर जाना है, इनके डेस्क को हमें जस्ट इथेरियम ग्योरल टेस्ट नेट पर हमें यूज़ करना है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है इस थ्रेड के अंदर, इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है कि यहाँ पर आपको ये इनका टाइप फॉर्म है, इसको फिल करना है, जो कि अर्ली मेंबर बनने के लिए है। डिस्कॉर्ड के अंदर जाना है, वहाँ पर रोल्स हैं, अर्ली रोल्स हैं, उनको ग्रैब कर लेना है। Early trader role, lender role, keeper role and user role, ठीक है। ये रोल हमने ग्रैब करने हैं एंड इसके बाद इनकी वेबसाइट पर जाना है, जहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको इनके टेस्ट नेट के टास्क परफॉर्म करना है एंड फीडबैक के लिए एक फॉर्म दिया गया है, इसको फिल करना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं फॉर्म कैसे फिल करना है ये वाला अर्ली मेंबर का। तो सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि आप यूएसए के सिटीजन मेंबर हो या नहीं हो इन दी हुई कंट्री के, गिवन कंट्रीज़ के। तो यहाँ पर आ, नहीं होना तो ठीक है, येस करना है, ओके करना है। इसके बाद अपनी कंट्री यहाँ पर सेलेक्ट करना एंड अपना मेटामास्क का एड्रेस यहाँ पर दीजिएगा एंड इसको ओके करने के बाद यस करना एंड सबमिट कर देना, दैट्स इट. तो ये तो हो गया अर्ली मेंबर वाला फॉर्म, ठीक है। अब डिस्कॉर्ड ज्वाइन करने के बाद दोस्तों आप लोग डिस्कॉर्ड में यहाँ पर जाके इन रोल्स को ले लेना, ठीक है। तो ये रोल्स मिल जाएंगे जिससे आप एक अर्ली मेंबर बन जाएंगे। आपने फॉर्म फिल कर दिया, अब सिंपली आपने जाना है इनके आर्टिकल पर जिसमें थोड़ा डिटेल से बताया हुआ है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर डिटेल से बताया हुआ है कि कैसे कैसे आपको फॉलो करने हैं टास्क। तो यहाँ पर मेंशन करने का ट्विटर के थ्रेड के अंदर कोई मतलब नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर आइएगा, आपको मिल जाएगी यहाँ पर इनकी वेबसाइट का लिंक, ठीक है। इनकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आइए या फिर डायरेक्टली आप लोग यहाँ पर क्लिक करके इनके ऐप को भी ओपन कर सकते हैं, डैप को, ठीक है। लॉन्च ऐप पर क्लिक करना, लॉन्च ऐप पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर सबसे पहले दोस्तों आपने फॉसेट क्लेम करना होता है। हम किसी भी जब टेस्टनेट को यूज़ करते हैं तो सबसे पहले उसका क्राइटेरिया यही होता है कि फॉसेट को क्लेम करें। इथेरियम ग्योरेली मेटामास्क से आप लोग यहाँ पर इसको कनेक्ट करेंगे एंड आपके पास ग्योरल फॉसेट होना चाहिए। और मोस्टली आप में सभी को पता हो कि ग्योरेली फॉसेट कहाँ पे मिलता है दोस्तों। आप जब गूगल पर सर्च करेंगे आपको फर्स्ट वेबसाइट मिल जाएगी और ये वेबसाइट के बारे में तो हर कोई जानता है आज की डेट पर। तो यहाँ पर आपको ईजिली फॉसेट मिल जाएगा। एवरी डे 0.2 ईथर यहाँ पर मिलता है फॉसेट के लिए, जिसको आप क्लेम कर सकते हैं और कलेक्ट करके रख सकते हैं, जो कि फ्यूचर में हमारे लिए कभी भी काम आ सकता है। तो ऑलरेडी आज का मैं ये क्लेम कर चुका हूँ। यहाँ पर आप लोग लॉगिन करना अपने ईमेल एड्रेस के थ्रू, अपना एड्रेस डालना मेटामास्क का, एंड यहाँ पर आप क्लेम कर सकते हो, ठीक है। फॉसेट मिलने का दोस्तों यहाँ पर मिंट करना और इसके अंदर हमें एसेट के फॉसेट भी चाहिए होंगे, जैसे कि chain link, U S D C, wrapped bitcoin and wrapped ether. तो इन सबको मिंट कर लेना, जिससे कि आपको ये बैलेंस मिल जाएगा eight Ethereum, point five B T C, twenty eight thousand या थर्टी थाउजेंड आपको यहाँ पर यू एस डी मिल जाएंगे, चेन लिंक मिल जाएंगे। एंड सिंपली यहाँ पर टास्क हैं जैसे कि लैंड एंड ट्रेड, ये टास्क आपको परफॉर्म करने हैं, जो कि यहाँ पर इनके इस थ्रेड के अंदर डिटेल से बताया हूँ कि कैसे कैसे आपने टास्क को परफॉर्म करना है वॉलेट कनेक्ट करने का, ठीक है। फॉसेट क्लेम करने का बोल रहा है यहाँ पर, एंड यहाँ पर आपने ट्रेड करना है, ट्रेडिंग करनी है, स्वैपिंग फीचर भी है।
तो जैसे कि हम ट्रेड पे जाते हैं, नॉर्मल ट्रेडिंग पे जाते हैं, यहाँ पर स्पॉट ट्रेड यहाँ पर दी हुई है एंड स्पॉट ट्रेड में आपको यहाँ पर क्या पोजीशन ओपन करनी है, ठीक है। स्टॉप लॉस वाला ये सीन हम बंद कर देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ले सकते हैं कि 0.05 BTC का आपने यहाँ पर 100 USDC में स्वैप करना है एंड यहाँ पर अपनी पोजीशन ओपन कर देनी है। दोस्तों ये स्पॉट मार्जिन ट्रेडिंग है, मतलब स्पॉट फ्यूचर ट्रेडिंग है, ठीक है। ये वैसी वाली ट्रेडिंग नहीं कि आपने जस्ट बाय करके रख लिया, ठीक है। तो और बाकी आप यहाँ पर स्वैप पर क्लिक करेंगे, आपकी पोजीशन ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर ज़ीरो लेवरेज की आपकी पोजीशन ओपन हो चुकी है। बस दोस्तों इसके अंदर एक ही प्रॉब्लम है, आपको ये समझ में नहीं आएगा कि आपने लॉन्ग किया है या शॉर्ट किया है। <laughs> तो ये हमारी पोजीशन लग चुकी है। जब आप एडिट पोजीशन पे जाते हो दोस्तों और यहाँ पर आप stop loss and target profit set करते हो तो आपको पता चलेगा कि ये लॉन्ग हुआ है, क्योंकि अब प्राइस इसका अगर छब्बीस हज़ार डॉलर जाएगा बिटकॉइन का तो पचास परसेंट का प्रॉफिट होगा, पच्चीस परसेंट इतने डॉलर पर प्रॉफिट होगा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि लॉन्ग ही यहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो हो सकता है शायद इसके अंदर कुछ चेंजेस हों आगे चल के अभी, क्योंकि अभी अर्ली स्टेज में है, टेस्ट नेट में है, डेवलपमेंट मोड में है। तो इस तरीके से आपने इसको टेस्ट करना है। जस्ट मार्जिन लेकर भी आप लोग यहाँ पर ट्रेड ओपन कर सकते हैं। मार्जिन कितनी लेनी है यहाँ पर, कितने एक्स की लेनी है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करना एंड यहाँ पर ट्रेड ओपन करना। तो जैसे इसको टेस्ट करना है ऐसे ही दोस्तों लैंड बकेट एंड डिपॉजिट में आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ ट्राई करना। जैसे कि यहाँ पर हम लोग को USDC मिले हैं, USDC आप लोग यहाँ पर लेना, अमाउंट आपको कितना लेना है, आ, जैसे कि पाँच सौ डॉलर का यहाँ पर हम डिपॉजिट कर देते हैं। और इस तरीके से आपने जस्ट फंक्शंस, जितने भी फंक्शंस दिए हैं यहाँ पर उनको टेस्ट करना है। बाकी दोस्तों इस आर्टिकल के अंदर सारे टास्क आपको डिटेल से बताए हुए हैं कि आपने हर एक छोटे-छोटे फंक्शन का, जैसे कि stop loss and take profit वाले फंक्शन का भी आपने यूज़ कर लेना है न्यू डेक्स इंटीग्रेशन में, यानी कि यहाँ पर जब आप ट्रेड पर जाते हो ना तो वहाँ पर न्यू डेक्स इंटीग्रेट करें, किसके थ्रू आपको ट्रेड करना है वो भी आप वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। स्प्लिटर वाला फीचर है यहाँ पर इनका, ये स्प्लिटर सपोर्टेड, ये सब जितने भी यहाँ पर दी ना इन सबको यूज़ कर लेना, ये सब आपको मिल जाएंगे ट्रेड वाले ऑप्शन में ही। जैसे कि अभी हमने यहाँ पर ट्रेड किया था PrimeEx सिलेक्टर करके, कौन से डेस्क को आपने सेलेक्ट करना है, PrimeEx स्प्लिटर, PrimeEx सिलेक्टर, इन सब में क्या डिफरेंस है इन दोनों के अंदर इस आर्टिकल के अंदर पता चल जाएगा आपको। एंड यहाँ पर दूसरे डिफरेंट थर्ड पार्टी डेस्क हैं, कर्व, यूनिस्वैप, बैलेंसर, इनको यूज़ करके भी हम लोग यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। यानी कि डायरेक्ट वो इनकी API के थ्रू कनेक्ट है एंड डायरेक्टली हम लोग वहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं PrimeEx के थ्रू। तो दोस्तों ऐसे ही करते करते आपने पूरा ये यूज़ कर लेना है। यहाँ पर जितने भी छोटे छोटे फंक्शंस हैं उन सभी को यूज़ कर लेना है, जिससे कि आपका टेस्ट नेट कंप्लीट हो जाएगा। And in the end last में आपने फीडबैक फॉर्म यहाँ पर सबमिट कर देना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है जल्दी जल्दी करना है, आप आराम से कभी भी जैसे एक दो दिन के अंदर कंप्लीट कर लिए सारे टास्क, उसके बाद आप सबमिट कर देना, ठीक है। अब हम दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं ConsenSys के जेड की EVM test net के बारे में। ConsenSys क्या है दोस्तों, इसके बारे में हम लोग पहले भी यहाँ पर इंफ्रा और मेटामास्क से रिलेटेड जब बात यहाँ पर हुई थी तब मैंने आपके साथ एक थ्रेड शेयर किया था। अगर आपने रीड किया होगा तो आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। ConsenSys दोस्तों एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है जो बेसिकली इथेरियम के लिए काम करती है और ज़्यादातर इनके जो प्रोडक्ट हैं वो इथेरियम के लिए ही बने हैं।
ज़्यादातर क्या हंड्रेड परसेंट जो प्रोडक्ट हैं वो इथेरियम के लिए ही काम करते हैं, जैसे कि मेटामास्क, इंफ्रा सर्विस प्रोवाइडर जो आरपीसी सर्विस वगैरह हम लोगों को प्रोवाइड करता है, एंड एक दो प्रोडक्ट और हैं जो इथेरियम के इकोसिस्टम के अंदर काम करते हैं। अभी ये जेड के यानी कि जीरो नॉलेज रोलअप पर लेयर टू अपना ब्लॉकचेन लेकर आ रहे हैं खुद का, और अपने आप में ही दोस्तों ये बहुत बड़ी कंपनी है, इथेरियम का बहुत तगड़ा सपोर्ट इनको रहेगा एंड फ्यूचर में Airdrop की पॉसिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। इथेरियम की लेयर टू के अंदर दोस्तों दो टाइप की कैटेगरी आती हैं। फर्स्ट कैटेगरी है यहाँ पर जी के रोलअप, इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं अपने किसी एक वीडियो में जेड के सिंह की, जिसका नाम होता है दोस्तों जीरो नॉलेज रोलअप। ये एक कैटेगरी है ऑफ लेयर टू, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सेकंड यहाँ पर कैटेगरी आती है, वो आती है ऑप्टिमिस्टिक लोअर रोलअप, जो कि लेयर टू ही है एंड थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा इनके एल्गोरिथम में, थोड़ा थोड़ा इनके मॉड्यूल में डिफरेंसेस हैं, ठीक है। ऑप्टिमिस्टिक रोलअप पर दोस्तों अभी यहाँ पर जो मेन प्रोजेक्ट है Arbitrum, Optimism and Boba network है, जो Ethereum layer two optimistic rollup पर काम करते हैं। एंड दूसरे प्रोजेक्ट जैसे कि Starknet, Z Z K sync, Polygon and other और से प्रोजेक्ट हैं, जेटा चेन वगैरह और ये सब जो आ रहे हैं, ज़्यादातर प्रोजेक्ट अभी ज़ीरो नॉलेज के ऊपर आ रहे हैं। ज़ीरो नॉलेज और ऑप्टिमिस्टिक रोलअप में सब में दोस्तों यही चीज़ है, दोनों के अंदर सेम कंपटीशन है कि आ, कम टाइम के अंदर ज़्यादा transaction with lower transaction fees, तो यही सबका एक मेन एम है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, उसको आप लोग समझ समझ लेना। मैंने आपके साथ सामने यहाँ पर एक चार्ट लगा दिया जिसको आप लोग देख के समझ सकते हैं। एंड इस थ्रेड के अंदर पूरा डिटेल से आपके साथ मेंशन किया है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों इस थ्रेड के अंदर वो ये है कि कुछ टाइम पहले हम लोगों ने यहाँ पर ज्वाइन किया था, फॉर्म फिल किया था। अगर आप हमारे टेलीग्राम पर एक्टिव होंगे तो आपके साथ कुछ फॉर्म शेयर करे थे, जैसे कि हम लोगों ने ConsenSys की रीजेनेसिस एनएफटी को यहाँ पर मर्ज वाली जो एनएफटी थी उसको क्लेम किया था। फ्यूचर में हो सकता है ये हमारे लिए हेल्पफुल साबित हो 2023 के अंदर। एंड इसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पर ConsenSys layer two rollup coming soon के रिगार्डिंग इनका एक फॉर्म था, अर्ली फॉर्म, उसको फिल करा था। अगर आपने फिल किया होगा तो बहुत अच्छी बात है, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे ConsenSys टेस्ट नेट के लिए। ConsenSys जेड के E V M private beta test net भी इन लोगों का लॉन्च हुआ था दोस्तों, ये भी हम लोगों ने फिल किया था एंड स्टिल I think ये एक्टिव है, तो आप फिलअप कर सकते हैं, लेकिन चांसेस अभी दोस्तों थोड़े कम लगते हैं, ठीक है। तो ये हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएंगे, सर्च कर लेना कीवर्ड वहाँ पर आप लोग तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। एंड इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अभी क्या चीज़ें इस थ्रेड के अंदर इंपॉर्टेंट वो ये है कि यहाँ पर इनका जो टेस्ट नेट है दोस्तों वो पूरी तरीके से चालू नहीं हुआ है, यानी कि जिन लोगों ने अर्ली स्टेज के अंदर वो फॉर्म फिल किए थे उन लोगों को टीम जो है वो मेल सेंड करेगी, तो मेल रिसीव होने तक का वेट करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद वहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस होंगे या इंस्ट्रक्शन नहीं होंगे तो उसका मतलब ये होगा कि आपको वाइट लिस्ट के अंदर डाल दी गया है एंड आप टेस्ट नेट को ज्वाइन कर सकते हैं। एंड इसके अलावा एडमिन ने यहाँ पर दोस्तों एक और बात यहाँ पर बोली, अगर आप इसको थोड़ा सा जूम करेंगे, the criteria is basically first come first serve, the team will also exclude bot accounts.
And multiple sign up from from the same user if that identified, ठीक है। तो मल्टीपल अकाउंट्स जिन लोगों ने अगर पहले मल्टीपल टाइम फॉर्म फिल करे होंगे सेम ईमेल एड्रेस के थ्रू, तो उन लोगों को हटा दिया जाएगा, या फिर जो मल्टीपल साइनअप्स कर रहे होंगे इन्फोरा पर उनको भी शायद बॉट अकाउंट बना करके समझ के हटा दिया जाए, ठीक है, कंसिडर किया जाए as a bot account. As long as you have Infura account with email address that you have that you registered using form with you should good. तो इसका मतलब बेसिकली ये है कि आप उसी सेम ईमेल एड्रेस के थ्रू इंफ्रा का अकाउंट बनाना जिसके थ्रू आपने अर्ली स्टेज वाले फॉर्म को फिल किया था। तो 90% majority of 99% of majority of peoples को अभी कोई भी मेल रिसीव नहीं हुआ है, लेकिन इनके डिस्कॉर्ड के अंदर किसी एक पर्सन को, जैसे कि यहाँ पर ये बोल रहा है कि मुझे यहाँ पर मेल रिसीव हुआ है आज, I got congratulation you are on the consensus at की E V M private beta wait list, तो इसको यहाँ पर ये मेल रिसीव हुआ है। Is I need to do anything now, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन भी पूछ रहा है। तो यहाँ पर उन्हीं लोगों के लिए एक, आ, इस थ्रेड के अंदर आगे की चीज़ें मेंशन की हुई हैं कि अगर आपको मेल रिसीव हो जाता है दोस्तों तो मेल को चेक करते रहिए, एक दो दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर रिसीव हो जाएगा। मुझे भी अभी तक पर्सनली रिसीव नहीं हुआ है। सबसे पहले दोस्तों आप लोग इन्फोरा पर जाइए एंड वहाँ पर अकाउंट बना लीजिए, ठीक है। इन्फोरा पर जाना है, अकाउंट बनाना है, साइन अप करना है। एंड साइन अप करने का दोस्तों वहाँ पर स्टार्टिंग में कुछ फॉर्मेलिटी की चीज़ें पूछी जाएंगी, उसको कंप्लीट कर लेना, सिंपल सी होती हैं वो। एंड इसके बाद दोस्तों आपने मैनेज की पर जाना है। मैनेज की पर जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगी आपकी ए पी आई की। इस ए पी आई की को दोस्तों कर लेना कॉपी, और ये ए पी आई की आपको मिलेगी दोस्तों एंड पॉइंट वाले टैब पर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने आना है एंड जेड के सिंक का जो इन लोगों ने अपनी वेबसाइट रिवील कर दी है टेस्टनेट की, इस वेबसाइट पर जाना है। एंड यहाँ पर आपके साथ मैंने एक यू आर एल शेयर किया है, ठीक है। इस यू आर एल को ओपन करना है। ये वाला यू आर एल दोस्तों आप जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके का ओपन हो जाएगा। इस यू आर एल में आपने जो ए पी आई की कॉपी करी थी ना, ये वाली जो ए पी आई की कॉपी करी थी वो इसके आगे यहाँ पर पेस्ट कर देनी है, स्लैश के आगे वी थ्री स्लैश के आगे वो की पेस्ट करनी है। एंड ऐसा करने से दोस्तों एक प्रॉपर लिंक बन जाएगा एंड इसको आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं अपने वेबसाइट पर, जैसे कि यहाँ पर मैंने पेस्ट करी है infra R P C end point पर। एंड then दोस्तों यहाँ पर मेरा बोल रहा है कि MetaMask is not connected and यहाँ पर ये बोल रहा है कि ओरली फॉसेट का हमारे पास बैलेंस कितना है एंड वो यहाँ पर शो करता है, लेकिन उससे पहले वॉलेट कनेक्ट होगा तभी तो शो करेगा, है ना, तो वो यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। लेकिन जिन लोगों के पास यहाँ पर मेल आ गया है I guess उन लोगों का यहाँ पर ये प्रॉपर इस तरीके से शो हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे डिस्कशन ग्रुप के अंदर काफ़ी सारे दोस्त बोल रहे हैं कि उनका यहाँ पर आ, किसी का शो कर रहा है, किसी का नहीं कर रहा है। तो I guess जिन लोगों को मेल आया है, जिन लोगों के एड्रेस और ईमेल एड्रेस वाइट लिस्टेड है ना, उन लोगों का यहाँ पर शो कर रहा है। तो इसका मतलब यह है कि मेल आना स्टार्ट हो गए हैं एंड यहाँ पर हम हम सबको भी यहाँ पर कुछ टाइम के अंदर आ जाएगा, ठीक है। एंड तब तक आप क्या करें, तब तक यहाँ पर जैसे कि मैंने थ्रेड के अंदर मेंशन किया हुआ है जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, ये ये सब करने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर आ, कुछ इथेरियम के ग्योरल फॉसेट को यहाँ पर आप लोग क्लेम करते रहिए ग्योरली फॉसेट की वेबसाइट से। एंड यहाँ पर उसको ब्रिज करना होगा, ब्रिज करना होगा आपने यहाँ पर इथेरियम ग्योरल टू जेड के ई वी एम इथेरियम के अंदर। तो ये सब काम आप लोग करते रहिएगा। एंड साथ ही साथ में हम लोगों को यहाँ पर एक स्वैप वाली वेबसाइट भी मिलती है। एंड ये सब चीज़ें दोस्तों आपको मिल जाती हैं सेम प्लेस पर, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा ब्रिज, यहाँ पर आपको स्वैप मिल जाएगा। ये दोनों फंक्शंस आपने यूज़ करने हैं, लेकिन कभी-कभी इनके अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है हाई ट्रैफिक की वजह से, तो प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो ये सारे काम हम लोगों को करने हैं, सिंपल से काम है। एंड इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसा कि बोला गया है नाइन्थ वाली थ्रेड के अंदर कि हम लोग यहाँ पर कुछ ना कुछ स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी डिप्लॉय कर सकते हैं अगर हमें और भी ज़्यादा एडवांस तरीके से टेस्ट नेट को फॉलो करना है, तो उसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन इसको अभी हम बाद में करेंगे। पहले जो अभी मेल आने वाला टास्क है उसको आ जाने देते हैं पूरी तरीके से, उसके बाद मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर कर दूंगा जिसके अंदर हम जेड के ई वी एम पर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं टेस्ट नेट पर, वो भी हम लोग कंप्लीट यहाँ पर करके रख लेंगे। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ चुका है। बाकी आप थ्रेड को पूरी तरीके से फॉलो करेंगे तो आपको सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी एंड इस वीडियो को देखने के बाद भी आपकी सब चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। अब दोस्तों यहाँ पर फिलहाल अभी इतना ही है, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.